और शे बजे की पहली ब्रेकिंग न्यूज आपको बता दे बीसवे आसियान भारत शीकर समिलन में पियाम मुदी निका की चौथे दशक्त में पहुची हमारी साजीदारी शीकर समिलन के से अध्यक्षता करना मेरे लिए सम्मान की बात पियाम मुदी निका आसियान में सभी देशों की आवास सुनी जाती हैं हम पूरी दुनिया में ग्लोबल साउथ की आवास उठाने के लिए प्रतिबद है बीसवे आसियान समिलन में पियाम मुदी ने निताओं के साथ तस्वीर के चवाई इस तुरान सभी निताओं ने एक दूसरे का हाथ पकड़ा रखा था जकार्ता में पियाम मुदी का भव्य स्वागत क्या गया चकारता में होटल पहुंचने पर भारतिय प्रवासियों के सलस्यों ने पिया मोधी का स्वागत किया और उनसे हाथ मिलाया G20 बठा का काउंटडाउन शुरू हुआ दिखेगी भारत की धमग पिदेशी में हमानों का स्वागत करने के लिए दिल्ली तयार G20 में आने लगे महारती अमेरिकी राष्टपक्ती जो बाइडन कल पहुंचेंगे दिल्ली बाइडन की सुरक्षा में तैनाथ अमेरिका की सीक्रेट सर्विस के टीम ने दिल्ली में देरा जबाया G20 समिलन के लिए बने इंटरनाशनल मीडिया सेंटर के तस्वीरें सामने आई समिलन के लिए निर्धारिस्तान पे दुनिया वर्थ से आ रहे महमानों के लिए वर्ल्ड क्लास के सुविदाओं की ववस्ता भी की गई G20 सिकर समिलन के लिए तयार किये गए इंटरनाशनल मीडिया सेंटर में कुल नौ वर्क जोन बनाये गए G20 सिकर समिलन को लेकर सुरक्षा व्यस्ता चाक चौवन दिल्ली ट्राफेक पुलिस ने जारी के नए क्यातायात प्रतिवन सबी तरह के मालवाद वाहन बानेज्यक वाहन अंतराजिया ब्रसे नहीं चलेंगी मतुरा रोड भैरो रोड तुराना किला रोड प्रगती मैदान सुरंग के अंदर नहीं वानों को अनुमती नहीं साथ और आठ सितंबर की मध्य राते से दस सितंबर तक परिवान पलगी पावर्ति भारजोडो यात्रा के पूरे हुए एक साल राहूल गांदी ने भारजोडो यात्रा को लेकर एक्सपर पोस्त लिखी राहूल गांदी ने अपनी पोस्ट में लिखा भारत जुरू यात्रा के एक तौर मौबबत की करोड़ों कदम देश के बहतर कल की बुनियात बने हैं नफरक मिटने तक भारत जुडने तक क्या प्राद जाए दिगी इंडिया का नाम बदलने पर स्यासत तेज धिली के सीए मर्विन के जिवाल इंडिया के नाम बदलने को लेकर उन्होंने बयान दिया का इंडिया गठबंदन का नाम बदल कर भारत रख लिया जाता तो क्या बीजेपी भारत का नाम भी बदल देगी इंडिया लाइन्स के निताओं का एक और जवादित पयान आर्जेडी के बिहार अध्यक्ष चक्दान इन्ने का टीका लगाने वालों ने देश को बनाये कुलाब बीजेपी का परटवार नकली जेने वालों ने देश और धर्म सब को बेचाए एरोप के चार दिवसे आत्रा पे राउल गांदी बेल्जियम के ब्रूसेल्स में कई कारक्रोमों में शामिल हुए एरोपियन यूनियन के सांसदों के साथ भारते समुदाय से करेंगे संबाद आठ सितंबर को पेरिस के एक यूनिवरसिटी में चात्रों को संबोधित करेंगे राउले आरत नाम पर सियासत जारी है नाशनी कॉन्फरेंस के उपाद्यक्ष उमर अब्दुल्ला ने का हमारे समिधान में दोनों नाम दर्ज हैं अब्दुल्ला ने का प्रधान नंत्री कहां से कहां इंडिया शब भटाएंगे स्वी आई इस रो इन सब के नाम बदलने होगे आरेसर स्प्रमुक पोहन भागवत ने आरक्षन पर बड़ा वयान दिया कहा जब तक हमारे समाच में भेधवाव और असमानता मौजूद तब तक आरक्षन जारी रहना चाहिए थागवत बोले अगर युवा अखंड भारत के लिए काम करते रहेंगे तो भूड़े होने से पहले इसे साकार होता देखेंगे उदे निदी के सनातन को लेकर दिये बयान पे स्मिती रानी का बयान कहा जब तक भक जीवित हैं कोई नहीं दे सकता आस्था को चुनौती दिल्ली के द्वार का मैं जन्मास्ट भी मौच्वप पर बोलते हैं कहा हमारी अवास उन लोगों तक पहुछनी चाहिए जिनोंने सनातन धर्म को चुनौती दे सुनिया गांदी ने पिया मुदी को चिठी लिका संजट के विशे सत्र की जानकारी मांगी सुनिया गांदी लेटर में कुल नौ मुद्धों का जिकर किया सुने गानिने स्पेशल सेशन में पियमोदी से मेंगाई विरुजगारी पचरचा की मांकी पल्ला जोशी निकात विशेश सत्र बुलाना सरकार का धिकार नेता जी सुबाश चंदर बोस के पोते चंदर बोस ने चोड़ी पीजेपी जेपी नड़ा को लेटर लिखकर दिया स्तिव कहा पार्टी ने वादा किया था कि वो नेता जी की विचाप धारा को आगे बढ़ाएंगे लेकिन कुछ नहीं किया आज देशपर में कृष्ण जिनमाष्ट में के धूम मतुरा विंदावन में कई कृष्ण मंदिरों में शर्धालू का ताता विंदावन के बांकी व्यारी समेथ सभी मंदिरों को रोश्मिया फूलों से सिजा गया सोबा से ही देश विदेश से शर्धालू काना की नगरी म और कि एकत्र होने लगे पूंबइं में दई हांडी उत्सपप के धून दादर और रहे सार में गुविंदा एकटे रूए मुंबइं में दई हांडी देखने के लिए देश विदेश के लोग पहुँचते हैं किसी भी तरह की गटनाउं से तेपटने के लिए एमसी ने कमर कसी करें